नमस्कारम नमस्कारम इस बहत्तवे गंतंत्र दिवस पर 71 सालों के बड़े बड़े संगर्शों के बाद कई चीजों का विकास हुआ है और सभी स्थरों पर सबर्दस तरीके से देश में व्रिद्धी हुई है हम हमेशा ही इसे और भी बहतर बना सकते हैं अभी भी कई चीजों का खयाल रखना बाकी है अभी भी कुपोशन मौजूद है अभी भी गरीबी मौजूद है अभी भी हमारी कई सारी समस्याएं है लेकिन इन 71 वर्षों में हमने एक लंबा सफर तह किया है हर वह व्यक्ती जिसने इसमें अपना योगतान दिया है पिछली पीडी और मौजूदा पीडी और हर राजनीतिक दल सभी नौकरशा, सभी अधिकारी जो देश में सरकार और व्यापारों में काम करते हैं उद्योग और युवा जिनोंने कई बार खड़ी होकर देश की दिशा बदली है उन सभी को मेरी बधाई और शुपकाम नाए हम में से हर एक ने अपने खुद के तरीके से प्रयास किया है देश में उलजने रही है, देश में संघर्ष रही है लेकिन अंग्रेजों के जाने के बाद यह देश एक समवेधानिक राष्टर के रूप में और एक गंतंत्र राष्टर के रूप में हमारी देश की उम्र 71 वर्ष है लेकिन एक सांस्कृतिक राष्टर के रूप में हम हजारों सालों से मौजूद रहे हैं बिना किसी संदेह के निश्चित रूप से हम धर्ती के सबसे पुराने देश हैं। लेकिन एक देश के रूप में हम साथ आए। धर्म की या भाशा की या नसले की समानता के कारण नहीं। जैसे ज्यादा तर देश बने हैं। हम सबसे अधिक विविद्ध रूप में साथ आए। जो लोग हमें बाहर से देखते हैं। वे सोचते हैं कि यहां सब कुछ अस्त व्यस्त है। लेकिन हमारी अव्यवस्था कुछ ऐसी है। अगर आप किसी बगीचे की तुलना किसी जंगल से करें। तो जो बगीचे में रहते हैं वे जंगल में जाकर हगबका जाएंगे। लेकिन अगर आप एक महीने तक बगीचे का ध्यान न रखें तो बगीचा बचेगा ही नहीं। लेकिन जंगल लाखों सालों से मौजूद रहे हैं। तो जो उपरी तौर पर अस्त व्यस्त लगता है, उसमें खुद को बरकरार रखने की जबरदस्शमता है। सबसे बढ़कर एक देश के रूप में हम हमेशा से जिग्यासूँ की भूमी रहे हैं। नकि विश्वास करने वालों की भूमी। जग्यासूँ होना यानी हमने अपने अज्यान में निवेश किया है। अज्यान की बुद्धिमत्ता को समझना बहुत महत्वपून है। इस जीवित प्रह्मान में हम जो जानते हैं वह बहुत ही छोटी सी चीज है। हम जो नहीं जानते, यह हमारा अज्ञान वह असीमित प्रकृती का है, हमारा अज्ञान वाकई असीमित है, तो हमने हमेशा इसमें निवेश किया है, इसी वज़े से यह एक जिग्यासूं की भूमी है, यही हमारी ताकत रही है, हम कभी भी एक बहुत ही व्यवस्तित प्रकृ प्रक्रिया नहीं रहे हैं। लेकिन इस देश में व्यक्तिगत प्रतिबा हमेशा सामने आई। क्योंकि हमने किसी भी चीज़ पर विश्वास नहीं किया। हम हमेशा जिग्यासु बने रहे। अज्यानता की बुद्धिमत्ता को समझने का यही मतलब है। यह समझना की जीवन की प्रक्रिया हमेशा पूरी तरह दधकती रहती है। अगर आप विश्वास करने वाले बन जाते हैं तो आप थम जाते हैं। लेकिन जब आप एक जिग्यासु होते हैं तो आप लगातार हमें इस आग को खोना नहीं चाहिए क्योंकि हमारी प्रगती इसी में है, हमारा भविश्य इसी में है। हमें इस भूमी को उस महानता तक ले जाना होगा जिसका आनंद इसने हजारों सालों से उठाया है। ऐसा करने का समय आ गया है। मैं आप में से हर से विनती करता हूँ आप युवा हो या बुजर्ग बस इतना करें आप जो कुछ भी कर रहे हैं। अभी मैं जो चीज कर रहा हूँ, क्या वह इस देश के लिए अच्छी है या इस देश के लिए अच्छी नहीं है। बस इस बात का खयाल रखें। इस एक विचार के साथ मुझे यकीन है कि एक फिर से हम इसे भाव्य भारत बनाएंगे।